Hi everyone, welcome back to my channel. So guys, अगर आप एक आर्टिस्ट हैं एंड बिगनर हैं तो आपको ग्रिड लाइन से रिलेटेड काफ़ी सारे प्रॉब्लम्स आती होगी एंड अगर आपको नहीं भी आती है तो आपको मेज़रमेंट में कभी ना कभी ऐसा इशू देखने को मिलता है जिसकी वजह से आपका जो grids है वो Perfectly नहीं बन पाता। एंड बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूज़न होता है कि हमें ग्रिड सेंटीमीटर में ड्रॉ करना चाहिए या फिर इंचेस में, एंड टू बाई टू के हमें इंचेस में करना है या वन बाई वन के हमें इंचेस में करना है, किस तरीके से हमें मेज़रमेंट करना है कि वो काफ़ी Perfectly हम उसको ड्रॉ कर सकें। तो यही सारे कन्फ्यूज़न को दूर करने के लिए मैंने इस वीडियो को आपके लिए अपलोड किया है। एंड गाइज, इसके पहले भी मैंने एक वीडियो अपलोड किया था ग्रिड लाइन से रिलेटेड, बट उसमें काफ़ी सारे लोगों के ऐसे कमेंट्स आए थे जिसमें कि उनका जो शीट का साइज़ है वो डिफरेंट है एंड उनका जो मेज़रमेंट है वो बिल्कुल Perfectly नहीं है। सो उन सब का रीज़न मैं बताती हूँ। बहुत ही छोटे छोटे मिस्टेक्स आप करते हैं जिनकी वजह से आपका जो ग्रिड है वो Perfectly नहीं बन पाता। यहाँ पर मैंने लिया है ए फोर साइज़ का शीट एंड इसी पर मैं grid lines को ड्रॉ करने वाली हूँ। बट यहाँ पर मैं एक आपको बहुत ही ज़्यादा जो कॉमन मिस्टेक है सब आर्टिस्ट करते हैं मैं उसके बारे में बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो शीट लिया है वो है आइवरी शीट एंड जैसा कि आप देख सकते हैं ये ए फोर साइज़ का है, बट इसी सेम साइज़ में मैंने एक दूसरे ब्रांड का शीट लिया है जो कि है ब्रुस्ट्रो का शीट एंड ब्रुस्ट्रो का ए फोर साइज़ का ही मैंने शीट लिया है। तो इन दोनों शीट में कोई डिफरेंस अभी आपको नहीं पता चल रहा है क्योंकि दोनों ही ए फोर साइज़ के हैं। बट मैं आपको यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कॉमन मिस्टेक जो आर्टिस्ट करते हैं उसके बारे में बता रही हूँ। तो ये है दोनों के साइज़ को लेके, दोनों के मेज़रमेंट को लेकर। जो स्मूथ वाला सरफेस है वो आइवरी का है एंड जो मीडियम टेक्सचर वाला है वो है ब्रुस्ट्रो का। दोनों के साइज़ में काफ़ी डिफरेंस है, भले ये डिफरेंस आपको बहुत ज़्यादा नहीं दिख रहा है बट मैं आपको अच्छे से शो कर रही हूँ। तो यहाँ पे जो हाइट एंड विड्थ है दोनों में ही थोड़ा-थोड़ा यहाँ पे माइनर सा, बिल्कुल ही माइनर सा डिफरेंस है, जो कि आप अगर ग्रिड में देखेंगे, जब आप ग्रिड ड्रॉ करेंगे तो उसमें काफ़ी डिफरेंस देखने को मिलता है, जिसकी वजह से आपका जो ग्रिड लाइन्स है कभी-कभी गलत बन जाता है एंड मेज़रमेंट Perfectly नहीं हो पाता है। एंड काफ़ी लोग कमेंट भी करते हैं इसी वजह से कि मेरा ग्रिड सही से नहीं बन पाया एंड आपने जो वीडियो में दिखाया उसका मेज़रमेंट हमारे शीट के मेज़रमेंट के बराबर नहीं आया। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं दोनों ही शीट में काफ़ी थोड़े-थोड़े से डिफरेंस है। एंड जो ब्रुस्ट्रो वाला शीट है वो ए फोर साइज़ है, बट ये भी ए फोर साइज़ है, बट यहाँ पे आइवरी शीट से ये ब्रुस्ट्रो का शीट जो है बड़ा है, विड्थ में भी एंड हाइट में भी। सो इसी वजह से काफ़ी आर्टिस्ट, काफ़ी जो बिगनर है वो अलग शीट यूज़ करते हैं, शायद उनका शीट अलग है बट ए फोर साइज़ ही है। तो इसी वजह से ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन मिस्टेक है जिसकी वजह से आपका जो ग्रिड है वो सही से नहीं बन पाता है, मेज़रमेंट में प्रॉब्लम आती है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको शीट का मेज़रमेंट लेना है, भले वो ए फोर साइज़ का हो, ए थ्री हो, कैसा भी आप शीट यूज़ कर रहे हैं।
एंड अब हम यहाँ पे अच्छे से एक्सप्लेन के साथ देखने वाले हैं किस तरीके से हम Perfectly grids को ड्रॉ कर सकते हैं। एंड यहाँ पर मैंने लिया है मैकेनिकल पेंसिल। तो मैकेनिकल पेंसिल की जगह आप कोई सा भी पेंसिल यूज़ कर सकते हैं, कोई इसका यूज़ करने का मेन रीज़न नहीं है। तो बस मैं रीज़न बता रही हूँ इसका यूज़ मैं क्यों करती हूँ, क्योंकि इसका जो लेड है वो काफ़ी Perfectly 0.5 mm का है। एंड मुझे अगर नॉर्मल पेंसिल यूज़ करना होता तो उसको अच्छे से शार्प करना होता। सो आप एक नॉर्मल पेंसिल भी अच्छे से शार्प करके यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे शीट का मेज़रमेंट ले रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे सबसे पहले सेंटीमीटर में मेज़रमेंट लिया है। तो सेंटीमीटर में ये आप देख सकते हैं 21 सेंटीमीटर का है, इसका जो विड्थ है वो 21 सेंटीमीटर की है। एंड अगर आप भी कोई A4 size के शीट में अगर इस तरीके का मेज़रमेंट लेते हैं तो अगर आपका शीट कोई नॉर्मल ब्रांड का है तो हो सकता है 21 से वो कम सेंटीमीटर का हो या फिर थोड़ा सा ज़्यादा हो, तो ऐसी प्रॉब्लम आ सकती है। तो कोई भी अगर आपको कोई सा भी शीट है तो इस तरीके से मेज़रमेंट ज़रूर करना है एंड उस मेज़रमेंट को आप लिख लेना एक जगह, इसी शीट पर आप लिख सकते हैं। एंड इस तरीके से मैं अब इसका जो हाइट है वो भी मेज़र कर रही हूँ। तो इसका हाइट आप देख सकते हैं कितना है, 29.5 सेंटीमीटर। तो इसको भी हम इसी तरीके से लिख लेंगे। सो, हमने यहाँ पे मेज़रमेंट अच्छे से कर लिया है। आपका शीट अगर A4 size का है, अगर कोई भी ब्रांड का है, कैसा भी शीट है, आपको उसको मेज़र ज़रूर करना है पहले एंड उसके बाद उसको अच्छे से नोट कर लेना, या फिर आप अपने माइंड पे ही सेट कर सकते हैं कितना मेज़रमेंट हमने निकाला है। एंड इसके बाद हम इसमें grids को ड्रॉ करने वाले हैं। तो grids को ड्रॉ करने के सबसे पहले हमारे माइंड में क्या आता है, जो grids है वो कैसा होना चाहिए। जो grids है वो बिल्कुल ही स्क्वायर शेप में होते हैं एंड उसके जो मेज़रमेंट है बिल्कुल ही बराबर होना चाहिए। तो कोई भी ग्रिड आपका कैसा भी हो उसका मेज़रमेंट चारों तरफ से बराबर ही होगा। सो बराबर बिल्कुल ही हमें जो grids है उसको ड्रॉ करना है, तभी जो है Perfectly वो बन पाएगा। तो इसके लिए हमें बिल्कुल ही परफेक्ट इवन नंबर चाहिए शीट का। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने सेंटीमीटर में 21 सेंटीमीटर मेज़र किया था जो कि 8.2 इंचेस है। एंड जो इधर हमने 29.5 सेंटीमीटर किया था जो कि 11.6 इंचेस है। तो सारे ही नंबर जो है बिल्कुल ही ऑड नंबर है, कोई भी इवन नंबर नहीं है। बट हमें क्या करना है, इन सभी नंबर्स को इवन नंबर में कन्वर्ट करना है। सो, पहले हम यहाँ पे सेंटीमीटर में grids को ड्रॉ करना देख लेते हैं एंड then हम इसके बाद इंचेस में ड्रॉ करना देखेंगे। तो काफ़ी लोग हैं वो कंफ्यूज होते हैं कि हमें सेंटीमीटर में grids को बनाना चाहिए या फिर इंचेस में। तो मैं आपको बता दूं कि आप इंचेस में भी ड्रॉ कर सकते हैं grids को एंड सेंटीमीटर में भी। मैं यहाँ पे सारे ही आपको इंचेस एंड सेंटीमीटर सारे मेथड बताऊंगी। तो पहले मैं यहाँ पे सेंटीमीटर में आपको बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैं सेंटीमीटर में टू टू सेंटीमीटर के गैप में grids को ड्रॉ करने वाली हूँ। तो हमारा जो पेज का मेज़रमेंट है वो 21 सेंटीमीटर है जो कि ऑड नंबर है। तो इसको इवन नंबर में मैं चेंज कर रही हूँ काफ़ी ईजीली, आप ध्यान से देखना।
यहाँ पर मैं जो शीट है उसके दोनों तरफ से 0.5 एंड 0.5 का मेज़रमेंट करते हुए पॉइंट रखूँगी एंड उन दोनों पॉइंट्स को मिला करके मैं एक लाइन को क्रिएट करूँगी जो कि बन जाएगा अपना 20 सेंटीमीटर। एंड अब हम इसमें काफ़ी आसानी से grid lines को क्रिएट कर सकते हैं। टू बाई टू के ग्रिड्स हम काफ़ी इजीली ड्रॉ कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे हमारा जो मेज़रमेंट है बिल्कुल ही इवन नंबर का है। सो, हमारे पेपर का साइज़ कैसा भी हो, कैसा भी वो ऑड नंबर का हो, हमें उसको काफ़ी अच्छे से कन्वर्ट कर लेना है एक इवन नंबर पे एंड then हमें उसमें grid lines को क्रिएट करना है। एंड यहाँ पर मैं टू बाई टू सेंटीमीटर के grids ड्रॉ करूँगी तो यहाँ पे मैं टू टू सेंटीमीटर के गैप में पॉइंट रखूँगी एंड then उसके बाद मैं यहाँ पे काफ़ी इजीली क्रिएट कर सकती हूँ grids को। सो गाइज़ यहाँ पे काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं two by two and one by one के grids में। तो टू बाई टू का मतलब ही ये है कि हम टू टू सेंटीमीटर के गैप में यहाँ पे grids को ड्रॉ करेंगे एंड यहाँ पे जो grids है वो मीडियम साइज़ के बनेंगे। एंड अगर हम यहाँ पे वन बाई वन के grids को ड्रॉ करते हैं तो वन वन सेंटीमीटर के गैप में हमें पॉइंट को रखना होगा एंड यहाँ पे जो grids होंगे वो काफ़ी छोटे बनेंगे। तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको छोटे grids में काम करना है या फिर आपको मीडियम साइज़ के। क्योंकि हम यहाँ पे टू बाई टू के grids को ड्रॉ कर रहे हैं तो ट्वेंटी सेंटीमीटर में हम टू टू सेंटीमीटर के गैप में पॉइंट रखेंगे तो हमारे ऊपर की तरफ टेन बॉक्सेस बनेंगे। ए फोर साइज़ के लिए यही ज़्यादा सही रहता है अगर आप बिल्कुल ही नॉर्मल सा वर्क कर रहे हैं। अगर बहुत डिटेल में वर्क कर रहे हैं तो आप वन सेंटीमीटर वाले grids को ड्रॉ कर सकते हैं। एंड यहाँ पे हमने जो मेज़रमेंट लिया था वो था 29.5 सेंटीमीटर का, जो कि एक ऑड नंबर है। बट यहाँ पर मैं इसको इवन नंबर में कन्वर्ट नहीं करूँगी क्योंकि हमने एक बार इवन नंबर में ऊपर की तरफ कन्वर्ट कर लिया है। यहाँ पे करने की हमें ज़रूरत नहीं है। क्यों नहीं है मैं आपको आगे इस वीडियो में बताऊँगी। तो यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको सिंपली एक लाइन खींचना है एंड उसके ऊपर से हमें टू टू सेंटीमीटर के पॉइंट रखते जाना है। सो, यहाँ पे मैंने टू टू सेंटीमीटर के गैप में सिंपली पॉइंट रखा है एंड यहाँ पे जो नीचे वाला पॉइंट मैंने आप देख सकते हैं रखा हुआ है वो उसका जो बॉक्स बनेगा थोड़ा छोटा बनेगा क्योंकि हमारे जो शीट का मेज़रमेंट था वो था 29.5 सेंटीमीटर। तो जो हमारा पोर्ट्रेट होता है वो मेनली ऊपर की तरफ से नीचे की तरफ जाता है, तो ऊपर की तरफ फोकस मेन होता है, तो नीचे की तरफ अगर ग्रिड पतला भी है तो वो चल जाता है। इसलिए मैंने वो नंबर को कन्वर्ट नहीं किया था, वो ऑड नंबर को मैंने इवन नंबर नहीं किया। एंड इसी तरीके से सेम प्रोसेस से शीट के दोनों तरफ भी हम पॉइंट को रखेंगे, बट यहाँ पे हमें गलत मेथड नहीं अपनाना है क्योंकि यहाँ पे काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं एंड शीट को घुमाते हुए वो पॉइंट रखते ही जाते हैं। आपको ऐसा नहीं करना है, आपको ध्यान से देखना है कि हमने पॉइंट को स्टार्ट कहाँ से किया था। हमने ऊपर की तरफ से पॉइंट को स्टार्ट किया था एंड हमारा जो नीचे वाला बॉक्स बनेगा वो छोटा बनेगा थोड़ा सा, तो यहाँ पे आपको शीट में और स्केल में थोड़ा सा कन्फ्यूज़न हो सकता है।
तो हमेशा आपको इस बात का ध्यान रखना है कि हमने जहाँ से स्टार्ट किया था पॉइंट रखना, वहाँ से ही हम स्टार्ट करेंगे, जिससे कि जो हमारा जो नीचे वाला ग्रिड है वो नीचे छोटा ही बना रहे। ऐसा ना हो कि आप स्केल को उल्टा रख दो एंड ऊपर की तरफ जो ग्रिड है वो छोटा बन जाए। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो आप यहाँ पे सिंपली वैसे ही लाइन को क्रिएट कर लो एंड पॉइंट को रखते जाओ टू टू सेंटीमीटर के गैप में, बट नीचे से नहीं ऊपर से ही हमें पॉइंट को रखना है। एंड अब हम नंबर्स को लिख लेंगे, जो भी हमने पॉइंट रखा है उसके आगे हम नंबर लिखते जाएंगे। तो यहाँ पे एक बार हम वन लिख चुके हैं तो वहाँ पे हमको वन वापस से नहीं लिखना है। यहाँ पे काफ़ी बिगनर है वो मिस्टेक कर देते हैं, उनके लिए मैं बता रही हूँ। तो इस तरीके से टू थ्री फोर फाइव करके हम नंबर्स लिख लेंगे। सो यहाँ पे हमारे टोटल फिफ्टीन बॉक्सेस बनेंगे एंड फिफ्टीन नंबर वाला जो बॉक्स है वो थोड़ा सा छोटा बनेगा। एंड अब हम नीचे की तरफ भी सेम मेज़रमेंट लेंगे जैसा कि हमने ऊपर की तरफ मेज़र किया था। तो पॉइंट फाइव एंड पॉइंट फाइव यहाँ पे छोड़ते हुए ट्वेंटी सेंटीमीटर का लाइन क्रिएट करेंगे एंड उसमें टू टू सेंटीमीटर के गैप में हम पॉइंट को रखेंगे। सो यहाँ पे हमने पॉइंट्स को रख लिया है एंड अब पॉइंट को पॉइंट से मिला देंगे एंड एक एक करके हम लाइंस को क्रिएट कर लेंगे। सो गाइज़ काफ़ी आसान तरीके से हमने ए फोर साइज़ की शीट पर टू बाई टू सेंटीमीटर के grids को ड्रॉ करना देखा। एंड गाइज़ यहाँ पर मैंने नीचे वाला बॉक्स छोटा क्यों रखा एंड ऊपर की तरफ मैंने प्रॉपर मेज़रमेंट क्यों लिया, मैं आपको रीज़न बताती हूँ। किसी भी ड्राइंग में, किसी भी पोर्ट्रेट ड्राइंग में जब भी हम फेस को ड्रॉ करते हैं तो वो बीच में ही आता है एंड बीच में ड्रॉ करेंगे तो वो ज़्यादा अच्छा भी लगता है, नीचे से उसका कोई मतलब नहीं होता है, मेन फोकस हमारा फेस में होता है। सो, यहाँ पर अगर मैं टू टू सेंटीमीटर के बिना किसी मेज़रमेंट को छोड़े हुए, बिना किसी प्रॉपर मेज़रमेंट के अगर मैं इस तरीके से ड्रॉ करती तो साइड वाला जो ग्रिड है वो काफ़ी पतला बनता। एंड जब भी हम किसी भी ग्रिड मेकर ऐप की हेल्प से उस पोर्ट्रेट को ग्रिड में सेट करते तो वो सही से प्रॉपर बीच में नहीं आता। इसलिए मैंने जो है ऊपर की तरफ इवन नंबर करके देन मैंने वहाँ पे सेंटीमीटर को कन्वर्ट किया है, ताकि जो हमारा पोर्ट्रेट है, जो हमारा फेस जो भी आउटलाइन का आएगा वो बीच में आए तो देखने में ज़्यादा अच्छा लगता है वो। एंड इसके बाद अब मैं grids को ड्रॉ करूँगी इंचेस में। तो मैंने सेम साइज़ का शीट लिया है ए फोर साइज़ का एंड ये आइवरी शीट है। एंड इसके बाद अब हम सेम जिस तरीके से हमने सेंटीमीटर में यहाँ पे मेज़रमेंट लिया था उसी तरीके से इंचेस में मेज़रमेंट लेंगे एंड उस मेज़रमेंट को हम यहाँ पे लिख लेंगे।
एंड इस बार हम वन बाई वन के grids को ड्रॉ करेंगे, क्योंकि अगर हम टू बाई टू के grids को ड्रॉ करते हैं तो वो grids काफ़ी बड़े साइज़ में होंगे एंड ए फोर साइज़ के लिए वो grids सही भी नहीं लगेगा, क्योंकि वो काफ़ी बड़े साइज़ में भी होगा। तो इसीलिए हम वन बाई वन के ही grids को ड्रॉ करने वाले हैं। एंड यहाँ पर जो हमारे पेपर का मेज़रमेंट आया था वो था 8.2 इंचेस एंड यहाँ पे हम वन बाई वन के grids को ड्रॉ करेंगे। तो ये जो 8.2 है उस पॉइंट टू को हम हटा देंगे। तो यहाँ से हम point one and point one के गैप में पॉइंट रखते हुए एक लाइन क्रिएट करेंगे जो कि हमारा होगा एट इंच का। सो इस तरीके से दोनों तरफ से हमने पॉइंट को छोड़ते हुए एट इंच का एक लाइन क्रिएट कर लिया है एंड इसी में अब हम पॉइंट को रखेंगे वन वन इंचेस के गैप में। यहाँ पर भी हमने प्रॉपर मेज़रमेंट लिया है एंड then हमने पॉइंट को रखा है। अगर हम यहाँ पे मेज़रमेंट ना लेते तो हमारा जो साइड वाला ग्रिड होता वो काफ़ी पतला बनता एंड जो कि आपको पता ही है वो सही भी नहीं लगता है, तो इसीलिए हमने यहाँ पे प्रॉपर मेज़रमेंट लेकर के ही पॉइंट को रखा है। एंड यहाँ पर हमारे टोटल एट बॉक्स बनेंगे। एंड इस तरफ जो हमारे पेपर का मेज़रमेंट आ रहा है वो 11.6 इंचेस है। तो नीचे वाला बॉक्स सेम जैसे हमने सेंटीमीटर में नीचे की तरफ छोटा सा बनाया था, तो यहाँ भी हम छोटा सा ही बना देंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो बस सिंपली हमें लाइन को क्रिएट करना है एंड वन वन इंचेस के गैप में पॉइंट को रखना है। बट यहाँ पे आपको एक मिस्टेक नहीं करना है, आपको पेपर से ही पूरा प्रॉपर पॉइंट को रखना है, इस लाइन से आपको नहीं रखना है। इस लाइन से अगर आप पॉइंट को रख देंगे तो वो आपका जो ग्रिड है वो मिस्टेक हो जाएगा। एंड अब पेपर के दोनों तरफ भी हम सेम पॉइंट को रख देंगे उसी मेथड से। एंड आपको ऊपर की तरफ से ही पॉइंट को रखना है, नीचे की तरफ से आपको पॉइंट नहीं रखना है। एंड यहाँ पे हमारे टोटल ट्वेल्व बॉक्स बनेंगे। तो ट्वेल्व वाला जो बॉक्स है वो थोड़ा सा छोटा बनेगा, जैसे कि आपको पता ही है नीचे का मेज़रमेंट हमारा छोटा आया था। एंड जिस तरीके से हमने ऊपर की तरफ पॉइंट को रखा था उसी तरीके से हम नीचे भी पॉइंट को रखेंगे। एंड अब सिंपली पॉइंट को पॉइंट से मिला देंगे एंड लाइन को यहाँ पे खींच लेंगे। एंड इस तरीके से हम काफ़ी सिंपली वे में इसको ड्रॉ कर सकते हैं grids को काफ़ी प्रॉपर मेज़रमेंट के साथ।
सो, यहाँ पे हमने इंचेस में भी ड्रॉ करना grids को सीख लिया है एंड सेंटीमीटर में भी हमने grids को ड्रॉ करना सीख लिया है। तो दोनों में अगर आपको अभी भी कोई कंफ्यूजन है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। तो मैं फिर से आपको एक बार बता देती हूँ आपको grids को कैसे ड्रॉ करना है। आपको सबसे पहले पेपर का मेज़रमेंट लेना है। आपका पेपर कैसा भी हो, A4 size का हो, A3 size का हो, आपको सबसे पहले एक मेज़रमेंट लेना है, प्रॉपर मेज़रमेंट। एंड उसके बाद आपको देखना है आपका जो मेज़रमेंट है वो कैसा है। अगर इवन नंबर का है तो आप काफ़ी आसानी से टू बाई टू या वन बाई वन के grids को ड्रॉ कर सकते हैं। अगर आपका जो मेज़रमेंट है वो प्रॉपर नहीं है तो आपको उसको मेज़र करना है पहले एंड उसका एक इवन नंबर निकालना है एंड then आपको पॉइंट को रखना है। तो यहाँ पे जैसे कि ये ब्रुस्ट्रो का पेपर है तो इसका जो मेज़रमेंट है वो इन पेपर से थोड़ा सा अलग है। तो मैं आपको एक यहाँ पे थोड़ा सा डेमो बताती हूँ किस तरीके से आप मेज़रमेंट कर सकते हैं अगर आपका पेपर ब्रुस्ट्रो का है या फिर अगर आपका पेपर कोई भी अलग सा है। सो जैसा कि यहाँ पे 21 सेंटीमीटर ही है जो इसकी विड्थ है, थोड़ा सा ज़्यादा है 21 से, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा जो ज़्यादा है उसको ध्यान में रखते हुए ही पॉइंट को रखना है। तो यहाँ पे आप पॉइंट छोड़ सकते हैं 0.5 एंड 0.5 एंड यहाँ पे आपका जो 20 सेंटीमीटर का लाइन है वो क्रिएट हो जाएगा। सेम चीज़ आप इंचेस में भी कर सकते हैं एंड उसी तरीके से जिस तरीके से मैंने आपको पहले वीडियो में बताया है। तो सेम उसी तरीके से आप पॉइंट को छोड़ते हुए यहाँ पे एक इवन नंबर को निकाल सकते हैं एंड इसी तरीके से जो इसकी हाइट है उस शीट के अकॉर्डिंग थोड़ी सी ज़्यादा है तो हाइट को भी आपको मेज़र करना है एंड उसके अकॉर्डिंग आपको पॉइंट को रखना है। सो इस पेज का जो हाइट है वो 29.5 से ज़्यादा है, जो कि हमारा आइवरी शीट था उसका 29.5 था। तो यहाँ पे हमारा जो नीचे का बॉक्स बनेगा वो थोड़ा सा बड़ा बनेगा, जो उस पेपर में हमारा जो नीचे का बॉक्स था वो छोटा बना था। तो बस पेपर का यही थोड़ा सा मिस्टेक होता है, यही थोड़ा सा मेज़रमेंट में काफ़ी लोगों को दिक्कत आती है। तो बस आपको मेज़रमेंट ही करना है एंड जो मैंने मेथड बताया उस मेथड से आप अगर grids को ड्रॉ करते हैं तो वो काफ़ी आसान हो जाएगा। एंड सेम चीज़ आप इंचेस में भी कर सकते हैं, जैसे कि सेंटीमीटर में आपने किया था। तो बस आपको इसी तरीके से मेज़र करना है, मेज़रमेंट का ध्यान रखना है। एंड आपको इस बात का ध्यान रखना है कि आपका जो ग्रिड है वो बिल्कुल ही प्रॉपर आपने पॉइंट रखा है या फिर आपने किस तरीके से किया है। तो इसके अलावा जो वन वन सेंटीमीटर के grids होते हैं, मैंने आपको पहले भी कहा वो काफ़ी छोटे छोटे grids बनते हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं होती है। बस आपको वन वन सेंटीमीटर के पॉइंट रख के एंड then line को क्रिएट करना होता है। इसके अलावा गाइज़ यहाँ पे एक और चीज़ आती है, वो है डायगनल में grids को किस तरीके से ड्रॉ करते हैं। तो डायगनल कुछ भी नहीं है, बस जो ग्रिड आपने ड्रॉ किया है उस ग्रिड के बीच में से आपको एक लाइन क्रिएट करना है इस तरीके से एंड इस तरीके से दूसरी तरफ से भी आपको लाइन को क्रिएट करना है। एंड ये जो है आपका डायगनल बन चुका है, ग्रिड के अंदर का जो पार्ट है वो डायगनल में कन्वर्ट हो गया है। ये चीज़ मेनली यूज़ होती है बहुत ज़्यादा जब आप डिटेल में वर्क करते हैं, तो आप ये सेंटीमीटर वाले grids में भी कर सकते हैं एंड इंचेस में भी। आपका कोई भी ग्रिड हो, ग्रिड के अंदर बस आपको लाइन को इस तरीके से क्रिएट करना है एंड वो डायगनल में कन्वर्ट हो जाएगा।
सो बेसिकली आइज़ नोज़ में हम इसका यूज़ कर सकते हैं, जिसमें काफ़ी ज़्यादा हमें डिटेल्स की ज़रूरत होती है। सो गाइज़ आज की इस वीडियो में मैंने ग्रिड से रिलेटेड काफ़ी कुछ यहाँ पे प्रॉब्लम आपकी सॉल्व कर दी है। I hope कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आई होगी एंड हेल्पफुल लगी होगी। सो गाइज़ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो don't forget to like share and अगर आप चैनल पर नए हैं तो don't forget to subscribe to my channel and bell icon को भी प्रेस कर लेना क्योंकि इस तरीके के वीडियोज़ आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। सो, मिलते हैं गाइज़ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye and thanks for watching.